Hello friends, welcome to Learning Upfront Investing. दोस्तों, आज की वीडियो में हम चार high growth multibagger stocks के बारे में डिस्कस करेंगे जो कंजम्पशन ड्रिवन है, हाई इन डिमांड है और ये बेसिक नेसेसिटीज में काम करते हैं और इनके प्रोडक्ट्स के डिमांड हमेशा बनी रहेगी। इन सभी स्टॉक्स के फंडामेंटल्स काफी स्ट्रांग हैं, sales growth, profit growth consistently improve कर रहे हैं और पास्ट में भी इन्होंने अपने शेयर होल्डर्स को काफी अच्छा रिटर्न बना के दिए हैं। And based upon their sales growth and profit growth trajectory and driven by strong demand, हम आइडिया लगा सकते हैं कि आने वाले समय में भी ये अपने शेयर होल्डर्स को बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट करके दे सकते हैं, क्योंकि अभी इनका मार्केट कैपिटल लिमिटेड है। एक स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉक्स हैं ये सभी और इन सभी स्टॉक्स के बिजनेस मॉडल में काफी हाई ग्रोथ पोटेंशियल है। तो दोस्तों, खरीदते समय किन किन बातों का ध्यान रखें, किन किन लेवल्स को आप माइंड में रखें और क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करें, सब कुछ डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में। So friends, please stay tuned till the end. और दोस्तों, ये वीडियो हम सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बना रहे हैं, कोई बाइंग या सेलिंग कॉल यहाँ पे नहीं है। अगर आप किसी स्टॉक को खरीदना या बेचना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लें। और फ्रेंड्स, वीडियो काफी इंफॉर्मेशनल होने वाली है, तो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें without skipping. And if you are running short of time, please watch this video in 1.25 और 1.5x स्पीड। सो दोस्तों, हमारा आज का फर्स्ट स्टॉक है वरुण बेवरेजेस लिमिटेड। दोस्तों, आज के सेशन की बात करें तो यहाँ पे एंड ऑफ द सेशन 2.50 की गिरावट देखने को मिली है, लेकिन कल यहाँ पे काफी स्ट्रॉन्ग कमबैक स्टॉक ने किया था, यानी कि अच्छी खासी तेजी इस स्टॉक में दर्ज की गई थी। और फ्रेंड्स, स्टॉक के ओवरऑल मोशन की बात करें तो स्टॉक काफी लीनियर मोशन में चलता है, काफी कंसिस्टेंट अपसाइड यहाँ पे देखने को मिलती है। ये एक साल का चार्ट आपकी स्क्रीन पे लगा हुआ है और एक साल में इसने 131% के रिटर्न बना के दिए हैं, यानी कि डबल से भी ज्यादा मात्र एक साल में अपने इन्वेस्टर्स के पैसे को इसने कर दिखाया है। फ्रेंड्स, अगर टेक्निकल चार्ट को स्टडी करें तो इस लेवल पे जहां ये रेजिस्टेंस फेस इसने किया है, ये लेवल है 1200 का और यहाँ पे एक काफी अच्छा सपोर्ट लेवल बन सकता है आने वाले समय में। तो फ्रेंड्स, 1200 यानी कि 1200 रुपए का लेवल आपको माइंड में जरूर रखना है। अगर ये स्टॉक आपको 1200 रुपीस की रेंज में मिलता है तो आपको धीरे-धीरे अपने पोर्टफोलियो में एक्यूमुलेट करके चलना है। दोस्तों, इस कंपनी की सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ काफी कमाल की देखने को मिल रही है। अगर हम सेल्स ग्रोथ की बात करें फ्रॉम दिसंबर 2017 टिल डेट 4400 करोड़ से बढ़ते बढ़ते इसकी सेल्स 12,693 करोड़ पे पहुंच चुकी हैं।
और अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें during the same period of time तो 838 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 2688 करोड़ पे पहुँच चुके हैं। एंड कमिंग टू पीबीटी 291 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 1976 करोड़ पे एंड नेट प्रॉफिट 214 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 1501 करोड़ पे पहुँच चुके हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम नेट प्रॉफिट को स्टडी करें तो यहाँ 214 करोड़ से बढ़ के होता है 300 crore and then from 300 crore to 472 crore. तो दोस्तों, उसके बाद कोविड का इफ़ेक्ट यहाँ पे देखने को मिलता है, लेकिन कमबैक बहुत स्ट्रांग किया है। आप देख सकते हैं 357 करोड़ से बढ़ के सीधा डायरेक्टली 746 पे इसके प्रॉफिट पहुँच चुके हैं एंड आफ्टर दैट सीधा डबल इसके प्रॉफिट देखने को मिलते हैं। तो सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ काफ़ी कंसिस्टेंट और अगर हम परसेंटेज की टर्म्स में बात करें तो इसकी sales growth last five years में 18 परसेंट से ग्रो हुई है और लास्ट थ्री इयर्स में 20 परसेंट से। Now coming to compounded profit growth last five years में 72 परसेंट से और लास्ट थ्री इयर्स में 32 परसेंट से। और रिटर्न ऑन इक्विटी कंसिस्टेंटली इसने अबव 15 परसेंट मेंटेन करके रखी है। और अगर स्टॉक प्राइस सीएजीआर देखा जाए तो लास्ट फाइव इयर्स में 48 परसेंट के सीएजीआर से इसने रिटर्न्स बना के दिए हैं। वहीं लास्ट थ्री इयर्स में 62 परसेंट के सीएजीआर से इसने रिटर्न्स बना के दिए हैं। और लास्ट वन ईयर में इसने अपने शेयर होल्डर्स की वेल्थ को डबल से भी ज़्यादा कर दिखाया है। 131 परसेंट के रिटर्न्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो अभी अपने फाइव ईयर मेडन पीई से स्लाइटली प्रीमियम वैल्यूएशंस पे यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। एज ऑलरेडी डिस्कस इसका फाइव ईयर का मेडन पीई है 54.4 and current PE is somewhere around 59 और अगर ये इस लेवल पे आया, यानी कि 12 1200 के लेवल पे आया तो वहाँ पे इसका पीई यानी कि करंट पीई अपना फाइव ईयर के मेडन पीई पे थोड़ा बहुत नज़दीक पहुँच ज़रूर जाएगा। सो फ्रेंड्स अब बिज़नेस मॉडल की बात करें तो ये पेप्सिको ब्रांड के लिए काम करता है। It is associated with PepsiCo brand since 1990 और तब से ये package water soft drinks cold drinks etcetera manufacture करता है और मार्केटिंग करता है। इसके कुछ प्रोडक्ट्स यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। दोस्तों, कुछ प्रोडक्ट्स इसके पेप्सी पेप्सिको माउंटेन ड्यू मिरिंडा ये जो पेप्सिको ब्रांड के अंडर जो सेल होते हैं, ये सभी वरुण बेवरेजेस द्वारा ही मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। और दोस्तों, ये कंपनी इनोवेशन के लिए भी जानी जाती है, यानी कि नए नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करती रहती है और customer based on customer feedback उनकी मार्केटिंग भी करती रहती है। आप देख सकते हैं, ये mango shake, cold coffee, choco shakes, इस टाइप के प्रोडक्ट्स भी बनाना इसने शुरू कर दिया है। All in all soft drinks and beverages में काफ़ी वाइड वैरायटी ये मैन्युफैक्चर करती है।
So let's move on to our next stock now और हमारा आज का नेक्स्ट स्टॉक है जुबिलेंट फूड वर्क्स दोस्तों, इस स्टॉक की बात करें तो आज में इसमें 0.32 परसेंट की गिरावट देखने को मिली है और अभी ये 519 के आसपास ट्रेड कर रहा है। दोस्तों 500 के लेवल पे इसका एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस है, प्लस 500 का एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट तो है ही। दोस्तों, यहाँ पे अगर इस इस करंट जो प्राइस पे इसने क्लोजिंग दी है, उस वहाँ पे अगर टाइमलाइन के अक्रॉस इसको ट्रेस करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका कितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है। पह, इससे पहले की बात करें यहाँ पे भी सपोर्ट लिया है और यहाँ पे भी इसने काफ़ी कंसोलिडेशन फेस किया है। और अगर इस स्टॉक के ऑल टाइम हाई की बात करें तो एट हंड्रेड सिक्स रुपीज़ का इसने ऑल टाइम हाई क्लॉक किया है। और वहाँ से लगभग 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 35 परसेंट के डिस्काउंट पे अभी हमको स्टॉक अवेलेबल है। और and if we talk of RSI तो आरएसआई भी इसकी लगभग 40 के आसपास देखने को मिल रही है। और अगर इसके बिजनेस मॉडल की बात करें तो यहाँ पे डोमिनोज पिज्जा के इसके पास मास्टर फ्रेंचाइजी राइट्स हैं and other than Domino's Pizza Dunkin's Donuts brand के भी इसके पास मास्टर फ्रेंचाइजी राइट्स हैं। और ये दोनों ही ब्रांड्स काफ़ी पॉपुलर हैं, काफ़ी ग्रोइंग हैं और इनके जो प्रोडक्ट्स हैं यानी कि फूड प्रोडक्ट्स हैं वो हर एज के कस्टमर्स पसंद करते हैं, चाहे बच्चा हो, यंगस्टर हो या या बूढ़ा हो, हर एज का। और टेक्निकली अगर स्टॉक 500 के आसपास कहीं मिलता है तो वहाँ पे आप इसको अपने पोर्टफोलियो में एक्यूमुलेट करके चल सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर फंडामेंटल फ्रंट पे इसकी टेक्निकल रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 21.1 परसेंट का आरओसीई है और रिटर्न ऑन इक्विटी 25 परसेंट का है। और अगर यहाँ सेल्स ग्रोथ की बात करें तो मार्च 2018 में 3018 करोड़ की सेल्स इसने क्लॉक की थी, वहीं मार्च 2019 में 3563 करोड़ की और मार्च 2020 में बढ़ के हो गई है 3927। लेकिन यहाँ पे ड्यू टू कोविड इफेक्ट इसकी सेल्स में गिरावट देखने को मिली है फ्रॉम 3927 टू 3312 करोड़ रुपीस। लेकिन दोस्तों उसके बाद इसने कमबैक काफ़ी स्ट्रॉन्ग किया है और फिर से अच्छा रिबाउंड यहाँ पे सेल्स में देखने को मिला है, ये आप देख सकते हैं। 3312 से बढ़ के 4396 एंड देन 4943। और अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 442 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 1195 करोड़ पे पहुंच चुके हैं। और अगर during the same time period हम इसकी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की परसेंटेज देखें तो कहीं ना कहीं वो भी ग्रोइंग स्टेज में ही है। आप देख सकते हैं 15 परसेंट से सीधा 24 percent. Coming to PBT 303 crore से बढ़ते बढ़ते 637 करोड़ पे पहुंच चुके हैं। And if we talk of net profit 196 crore से बढ़ते बढ़ते 473 करोड़ पे ये पहुंच चुके हैं।
So friends let's move on to our next stock now but before that अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा के ऑल पे ज़रूर क्लिक करें। तो दोस्तों, हमारा नेक्स्ट स्टॉक है हिंदुस्तान फूड्स लिमिटेड। दोस्तों, अगर हिंदुस्तान फूड्स के टेक्निकल चार्ट की बात करें तो यहाँ पे सिक्स मंथ्स का चार्ट हमने आपके स्क्रीन पे लगाया हुआ है और सिक्स मंथ्स में, पास्ट सिक्स मंथ्स ने इसने 80 परसेंट का रिटर्न अपने शेयर होल्डर्स को बना के दिया है। और आज के दिन इसमें काफ़ी धुआंधार तेजी देखने को मिली है, 4.70 परसेंट स्टॉक ऊपर है। और अगर आप इसके चार्ट को देखेंगे तो यहाँ पे जहाँ पे इसने रेजिस्टेंस फेस किया था उसी लेवल पे आज इसने क्लोजिंग दी है, यानी कि 623 के आसपास। तो दोस्तों, ये जो दो कैंडल्स नजर आ रही हैं, यहाँ पे कुछ कुछ सेम पैटर्न बनता नजर आ रहा है। तो देखने वाली बात ये होगी, क्या ये स्टॉक फिर से फ्रेश हाई के लिए तैयार हो रहा है या यहाँ पे फर्दर डाउन साइड यानी कि गिरावट देखने को मिलेगी। तो क्लियरली अभी काफी रेजिस्टेंस लेवल पे स्टॉक काम कर रहा है और अगर आरएसआई की बात करें तो लगभग 48 की आरएसआई लेवल यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वहीं इसका ऑल टाइम हाई की बात करें तो सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीस का इसने ऑल टाइम हाई क्लॉक किया है और लगभग वहाँ से 18 परसेंट के आसपास अभी इसमें गिरावट देखने को मिल रही है, या कह लीजिए 18 परसेंट के डिस्काउंट पे अभी हमको ये स्टॉक मिल रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यानी कि आरओसीई की बात करें तो ऑलमोस्ट 16 परसेंट का है और इसका रिटर्न ऑन इक्विटी भी लगभग 16 परसेंट का ही है। अब सेल्स ग्रोथ के फिगर्स देख लेते हैं दोस्तों। मार्च 2019 से लेके अब तक इसकी सेल्स 492 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 2368 करोड़ पे पहुँच चुकी है। And if we talk of operating profit from 33 crore to 139 crore और पीबीटी यानी कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स 18 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 86 करोड़ पे एंड नेट प्रॉफिट 12 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 58 करोड़ पे। दोस्तों, यहाँ पे कोविड का भी कुछ खास इफेक्ट देखने को नहीं मिला है और ऐसा क्यों है ये अभी हमको, हम आपको आगे समझाएँगे। और अगर परसेंटेज में बात करें इसकी कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ में तो लास्ट थ्री इयर्स में इसने 61 परसेंट की सेल्स ग्रोथ क्लॉक की है और वहीं लास्ट थ्री इयर्स में कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो 55 परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ इसने क्लॉक किया है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें लास्ट थ्री इयर्स में 17 परसेंट की रिटर्न ऑन इक्विटी इसने क्लॉक की है। और अगर हम इसके स्टॉक प्राइस सीएजीआर की बात करें तो लास्ट टेन इयर्स में इसने 89 परसेंट के सीएजीआर से अपने शेयर होल्डर्स को रिटर्न बना के दिए हैं। लास्ट फाइव इयर्स में 56 परसेंट के, लास्ट थ्री इयर्स में 66 परसेंट के और लास्ट वन ईयर में 62 परसेंट के सीएजीआर से इसने अपने शेयर होल्डर्स को रिटर्न बना के दिए हैं। फ्रेंड्स, कंपनी के ओवरव्यू ले लेते हैं। कंपनी की अगर ऑपरेशंस की बात करें तो 1988 से ये वर्किंग में है, यानी कि कंपनी की मैनेजमेंट को काफ़ी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है बिजनेस का। और ये बहुत सारी multiple FMCG, personal care, home care, food and beverages, leather shoes and accessories companies के लिए कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। तो आप यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, Hindustan Foods Limited is most diversified and versatile contract manufacturing company in country. और अगर प्रोडक्ट रेंज की बात करें तो यहाँ पे personal care, home care, food and beverages and leather की बात की गई है। और डेकेड्स ऑफ एक्सपर्टाइज, यानी कि बहुत पुरानी 1988 से ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, which has resulted in highly experienced teams in various locations supported by judicious mix, mix of machines and systems for cost efficiency to the customers. Okay, the first. तो मेजर कैटेगरीज की बात करें तो यहाँ पे फूड एंड बेवरेजेस, ये लिस्ट आप देख सकते हैं दोस्तों। अगर हम तो यहाँ पे हमारे डेली यूज के ऑलमोस्ट सभी मटेरियल आ जाता है। और यहाँ पे ब्यूटी एंड पर्सनल केयर में आप देख सकते हैं। अगर लेदर, स्पोर्ट्सवेयर, फुटवेयर, एसेसरीज की बात करें तो यहाँ पे आप कुछ प्रोडक्ट्स देख सकते हैं। होम केयर सेगमेंट के लिस्ट देखें तो ये liquid detergent, powder detergent etcetera etcetera आप पढ़ सकते हैं। हेल्थ एंड वेलनेस के सेगमेंट में अगर हम डिटेल डिस्क्रिप्शन देखें तो यहाँ पे भी बहुत लंबी लिस्ट देखने को मिलेगी। अदर देन दिस ये पेस्ट कंट्रोल में भी बिजनेस करती है, mosquito mat, coils etcetera, active cards, liquid vaporisers. और जिन जिन ब्रांड्स के लिए काम करती है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। बहुत लंबी लिस्ट है, आप देख सकते हैं Surf Excel, Rin, Comfort, Dettol, Lysol, Mortein, Mother Care, Lakme, Vim bar, Veet etcetera etcetera, Harpic, Red Label, Taj Mahal. तो दोस्तों मेन मोटिव इज, समझाने का मेन मोटिव ये है कि ये एसेंशियल्स में काम करती है और इसीलिए हमने कहा था यहाँ पे इसके बिजनेस ग्रोथ पे, इसकी सेल्स ग्रोथ पे, इसकी प्रॉफिट ग्रोथ पे कोविड का इफेक्ट भी देखने को नहीं मिला था, क्योंकि कोविड के दौरान भी एसेंशियल्स का बिजनेस तो चल ही रहा था। और दोस्तों जिस टाइप का बिजनेस ये करती है, इन सारे प्रोडक्ट्स की डिमांड आने वाले समय में बढ़ने ही वाली है, because India is a consumption driven company, sorry country. तो यहाँ पे इन सभी चीजों की डिमांड आपको बढ़ते हुए नजर आएगी ही आएगी। So friends, let's now move on to our next stock.
So our next stock is KPI Green Energy Limited. तो दोस्तों सबसे पहले बिजनेस लेवल डिस्कस कर लेते हैं। तो बिजनेस मॉडल की बात करें तो ये एक independent power producer of energy plus contract manufacturing भी करती है, सप्लाई भी करती है to our other power producers. और फ्रेंड्स कंपनी फोकस्ड है रिन्यूएबल एंड क्लीन सोर्सेज पे for energy and power generation. It provides solar energy to solar power projects under the brand Solarism. And other than this, company also develops, transfers, operates, maintains and sells grid connected power projects to its customers by providing them infrastructure along with the land to generate solar power. यानी कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भी कंपनी काम करती है। मींस अगर किसी को कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे सोलर पावर प्लांट चाहिए तो वहां पे भी ये कंपनी डील करती है। तो दोस्तों इस कंपनी के पास बहुत बहुत बड़े बड़े ऑर्डर्स हैं to set up solar power plants in various states. और दोस्तों आने वाले समय में ये ऑर्डर बुक इसकी बढ़ते हुए ही नजर आ रही है, क्योंकि इंडिया धीरे धीरे क्लीन एनर्जी की तरफ शिफ्ट हो रहा है, यानी कि जिससे पॉल्यूशन काफी कम फैले और source of energy readily available हो। तो दोस्तों बेस्ड अपॉन दिस इसका फ्यूचर ग्रोथ प्रोस्पेक्टिव काफी ब्राइट है और आने वाले समय में इसकी सेल्स और प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ते हुए नजर आ सकती है। फ्रेंड्स एक माइक्रो कैप कंपनी है या स्मॉल कैप कह लीजिए, 1500 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैपिटल है और करंटली ये 872 रुपीस के आसपास ट्रेड कर रही है। अगर आरएसआई देखें तो 50 से कम का थोड़ा सा आरएसआई देखने को मिल रहा है, लगभग 48.5। वहीं आरओसीई की बात करें तो 20.7% है और रिटर्न ऑन इक्विटी 33.4% है। और अगर हम इसकी स्टॉक पीई देखें तो 23 के पीई मल्टीपल पे ये अभी अवेलेबल है और पीईजी रेशो 0.58 है, तो as per PEG ratio stock is undervalued. और फ्रेंड्स अगर इसकी सेल्स ग्रोथ चेक की जाए फ्रॉम मार्च 2018 टिल डेट तो 32 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 381 करोड़ पे पहुंच चुकी हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात की जाए तो 19 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 145 करोड़ पे पहुंच चुके हैं। और दोस्तों अगर नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो 7 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 67 करोड़ पे ये पहुंच चुके हैं। और दोस्तों अगर परसेंटेज वाइज चेक किया जाए, sales growth in last 5 years comes out to be somewhere around 53% and in last 3 years 86%। और अगर हम कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें in last 5 years 41%, in last 3 years 105%।
और अगर हम रिटर्न ऑन इक्विटी चेक करें in last five years it is 17 percent, in last three years it is 20 percent और लास्ट ईयर की बात करें तो लगभग 33 परसेंट देखने को मिल रहा है। And if you talk of stock price CAGR तो लास्ट थ्री इयर्स में इसने अपने शेयर होल्डर्स को 181 परसेंट का रिटर्न बना के दिया है और लास्ट वन ईयर में 161 परसेंट का रिटर्न इसने अपने शेयर होल्डर्स को बना के दिया है। दोस्तों, अगर इसके लेवल्स की बात करें तो जहां पे आज इसने क्लोजिंग दी है 872 पे क्लोज किया है आज, और अगर हम इस लेवल के अक्रॉस टाइमलाइन चेक करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना कंसोलिडेशन इसने फेस किया है। और अगर डाउन द टाइमलाइन देखें तो यहाँ पे 800 पे इसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है और अभी ये 800 से ही घूमा है। तो दोस्तों, अगर आपको 800 के आसपास कहीं ये स्टॉक मिल जाए तो वहाँ पे आप धीरे धीरे अपने पोर्टफोलियो में इसको लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेट करके चल सकते हैं। क्लीन एनर्जी में ये बिजनेस करता है और demand, strong demand driven sector है, जहां पे आने वाले समय में आपको मल्टीफोल्ड ग्रोथ देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, हमारी कुछ पहले वाली वीडियोस के लिंक आपकी स्क्रीन पे दिए गए हैं, उनमें भी हमने काफ़ी अच्छे स्टॉक्स कवर किए हैं, उन वीडियोस को आप ज़रूर देखिए। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा के ऑल पे भी ज़रूर क्लिक करें और हाँ फ्रेंड्स, वीडियोस को लाइक ज़रूर करें। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you for watching this video.